हलो दोस्तों चानल पर आपका स्वागत है शनी देव करकलगन या कैंसर असेंडेट के अश्ठम भाव में क्या प्रभाव देंगे दशांतर दशा में क्या होगा क्या उपाई करने है और ज्यादा सुक्ष्मिता में जाते हुए डिग्री वाइस भी शनी देव के हम रिजल्ट कावर करेंगे तो आपकी कुंड़ी में शनी देव जिस भी डिग्री में है उसमें क्या एडिशनल प्रभाव आएंगे वो हम देखेंगे तो पहले बेसिक्स करकलगन की कुंड़ी में चार नमबर यहां पर लिखा होता है लगन में सबसे उपर वीचो बीच चंद्रमा देव इसके मालिक होते हैं चंद्रमा और शनी शत्रू कहला जाते हैं तो चंद्रमा ने शनी देव को इस कुंड़ी के अंदर एक खराब भाव दिया अश्टम भाव और शनी देव आज के वीडियो के लिए हम अश्टम भाव में ही ले रहे हैं तो सोराशी हो गए शनी देव सात्वे सात्वे भाव के भी मालिक होते हैं जब भी शनी देव का प्रभाव हम अश्टम भाव को देखें या उसकी उम्र लंबी होगी जादतर लोगों को ये इस मावले में बेनिफिट देते हैं मगर साथ में ये आँखों में प्रॉब्लम भी कर सकते हैं और वो भी देरी से आएगा अर्थात व्यक्ति के बुढ़ापे में इनको आँखों की प्रॉब्लम हो सकती है शनी देव जब भी अश्टम भाव में बैठे हो किसी भी कुंडली में हमें चेक करना चाहिए कि क्या व्यक्ति के हाथ में यहां से बीच वाले उंगली जो सबसे लंबी उंगली होती है यहां से लेकर ऐसे करकर एक लाइन बनी हो सकती है शनी देव के अश्टम भाव में बैठे हुए वक्त, ये व्यक्ति अभिमानी होगा, एहंकार बहुत होगा इसमें, अपने आप में रहेगा और अपने आपको ये ज़्यादा पसंद करेगा इस व्यक्ति को साप या चोड से डर लग सकता है, ऐसा कहा जाता है कि अकेले शनी देव यहाँ बैठे हों, तो व्यक्ति पर बुरा प्रभाव नहीं देते हैं फिर भी जादतर कुंडली में किसी और ग्रैकी, द्रिष्टी या युती द्वारा ये प्रभावित होई जाते हैं, तो जादतर लोगों के लिए, क्योंकि आठवाव भाव खराब हैं, इनके प्रभाव कही न कहीं खराब होते हैं, और ये रुकावटें इत्यादी देते रहते हैं, प्रॉब्लम्स देते रहते हैं व्यक्ति को, शनी देव जब भी यहां बैठे हो, मंगल देव को चेक करना चाहिए, यदि मंगल देव कुंडली में अच्छे या बुरे, जैसे भी होगे शनी देव का प्रभाव, वैसा ही अच्छा या बुरा हो जाता है, साथ ह हमें रहु केतु की पोजीशन भी चेक करनी चाहिए, अगर केतु कुंडली में पहले भाव से छटे भाव में हो, यानि कि यहां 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 यहां, तब रहु देपता, इनके ऑपोजिट कहीं पर साथवें से बारवें में होंगे, उस केस में, जादतर क इसमें कहा जाता है कि शनी देव के प्रभाव अच्छे आएंगे शनी देव यहाँ पर बैठकर जब बुरा प्रभाव देंगे तो उसकी इंडिकेशन्स आएंगी व्यक्ति को शराब पीने की लत लग जाएगी और जितनी वो शराब पीएगा उत्रे जादा शनी देव के प्रभाव खराब होते जाएंगे इस व्यक्ति के यदि च्छाती पर बहुत जादा बाल हो तब इसको आर्थिक संकट कही न कही बना रहेगा पूरी जिंदिगी और ये आर्थिक संकट तब भी बना रहेगा यदि कुंडली के अंदर बारवा भाव खाली हो और इस व्यक्ति के नाखून में भी काला पन हो काला रंग हो शनी देव के यहां बैठने के वाक्त ये व्यक्ति जब भी पैदा होंगे इनके पैदा होने से पहले या एकदम बाथ ऐसा हो सकता है कि इनके परिवार में किसी व्यक्ति की मृत्य हो और खासकर इसकी प्रॉबिलिटी ज़्यादा हो जाती है जब शनी देव के साथ यहां पर कोई और ग्रह बैठा हो खासकर जब इन ग्रहों में से शनी देव के शत्रू सूरे चंद्रमा या मंगल यहां पर बैठे हो तब इसकी probability और ज्यादा हो जाती है यहां जो उपाय दिया गया है कि जब भी हम नहाएं उसमें थोड़ा सा दूद मिला ले एक चमच और हमेशा किसी चीज़ पर बैठ करना है जैसे स्टूल इत्यादी पर और नंगे पैर नहीं नहाना पैर आपके डारेक्ट जमीन पर नहीं लगने चाहिए आप पैरों के तो शणी देव सात्य वाउम के मालिक हैं और रच्टम ॉजकर भाहओ के मालिक हैं तो शणी यहां व्यक्ती को अपनी दशान्तर दशा में शादी करने में मदब करेंगे मगर शानी देव एक स्लो प्लानेट है तो शादी लेट हो सकती है या पती की पत्मी के बीच में उम्र का फासला ज्यादा हो सकता है और शादी शुदा जिंदिगी में यदि पती या पत्मी का दस नंबर का प्रभाव उनके उपर ज्यादा है तो वो बाच्चीप कम करेंगे, इमोशनली उतने अटाइच नहीं होंगे, ज़्यादा प्रोफेशनल होंगे, मगर करकलगन वाले जद तर अच्छे लोग होते हैं, इमोशनली केरिंग होते हैं, तो ये अपनी शादी को अच्छे से संभाल लेते हैं, फिर भी हो सकता है कि प उद्योग से जुड़े हैं उद्योग पतियों को ये फाइदा देंगे ये कोई पैसा लंप सम में मोटा पैसा कहीं फसावा पैसा व्यक्ति को दिलवा सकते हैं जैसे इंशोरेस ग्रैचुटी पेंशन बोनस पैतरिक थन व्यक्ति को मिल सकता है मगर अश्टम भाव के रुकाफ्टे भी देते रहेंगे और हर चीज में लगेगा कि देरी हो रही है सब काम दीरे दीरे चल रहे हैं और यहां से बैठकर इनकी तीसरी दृष्टी प्रोफेशन के भाव पर करम स्थान पर पढ़ती है और दृष्टी क्रूर होती है तो इसको प्रभावित करते हैं सात्वें दृष्टी पैसे के भाव पर धन भाव पर पढ़ती है इसको भी प्रभावित करते हैं तो प्रोफेशन और धन दोनों में ये कमिल आते हैं और दस्वें दृष्टी इमकी पंचम भाव पर पढ़ती है यह शानी देव के ओवर ओल एफेक् लिखा है यहां 8 नमबर लिखा है और जहां 12 नमबर लिखा है यहां पर यदि कोई ग्रह ना हो तो शानी देव के यह result आने की संभावना सबसे जादा हो जाती है मगर यदि यहां पर कोई ग्रह हो तो degree wise जो हम रिजल्ट देखेंगे वो additional results आने की संभावना जादा और जादा हो जाती है यदिशनी देव यहाँ पर 0 degree से लेके 6 degree 40 minute की बीच में है तब हमें कुडली में मंगल देव को चेक करना है अगर मंगल देव कुडली में अच्छे हैं तो व्यक्ति को promotion, profession में मदद मिलेगी status भड़ेगा public में मान समान प्रतिष्टा संतान प्राप्ति में मदद करेंगे long term investments में मदद करेंगे प्रेम संबंद देंगे एक छोटा सा प्रेम विवाख का योग भी यहां पर बनाएंगे कला कारों को फायदा देंगे और sports में व्यक्ति जोड सकता है व्यक्ति को नौकरी में परिवर्थन transfer changes इत्यादी दे सकते है यहाँ पर उपाए के तौर पे यक्ति को छोटा मुटा दान 4-5 रुपए का करते रहना चाहिए जितने ज़्यादा वो कर सके मगर यदि मंगल देवता खराब स्थिती में है तो यह सब प्रभाव कम हो जाएंगे शनी देव यहाँ पर यदि 6 डिगरी 40 मिनट से लेके 20 डिगरी के बीच में है तो कुंडली में हमें राहु देव को चेक करता है यदि राहु देव कुंडली में खराब है और उपाए करने की अवश्यक्ता हूँ उस केस में शनी बार के दिन नारियल किसी गरीब आदमी को दान दिया जा सकता है मगर राहु देट्ता की चू की कोई राशी नहीं होती है तो जहां भी आपकी कुंडली में प्लेस्ट है आप उसके अनुसार रिजर्ट्स को देखिए शनी देव यदि इसी जगा पर 20 डिगरी से लेके 30 डिगरी के बीच में है तब हमें ब्रियस्पती देव को कुंडली में चेक करना है ब्रियस्पती देव कुंडली में कैसे है यदि ब्रियस्पती देव कुंडली में अच्छे है तो व्यक्ति को नौकरी मिलेगी नौकरी में परिवर्तन ट्रास्फर चेंजस मिलेंगे loan में लेगा इस period में competitive exams में involved हो सकते हैं court cases में involvement होगी स्वास्ति का यहाँ पर ध्यान रखना है accident इत्यादी हो सकता है व्यक्ति की लंबी यात्राई होंगी विदेश यात्रा की संभावना भी बढ़ जाती है व्यक्ति higher education में benefit लेगा यदि ब्रियस्पति देव अच्छे हो और व्यक्ति को यह धर्म में रुची देंगे अगर यहाँ ब्रियस्पति देव की position खराब है तो उपाई के तौर पे कुंडली चेक करा कर ही ब्रियस्पतिवार को किसी ब्रामन को पीले रंकी बस्तू जैसे चनी की दाल या हल्दी दान दी जाती है मगर कोई भी दान करने से पहले कुंडली अवश्य चक करा ले तो शनी देव के यह overall effects आएंगे हमें याद रखना है जब भी शनी देव की दशा अंतर दशा पर तेंतर दशा चल रही हो तब हमें मासाहार और शराब का सेवन बिलकुल नहीं करना चाहिए और गरीब और बूड़े लोगों की साहेता करनी चाहिए तो मुझे उमीद है आपको शनी देव का प्रभाव समझा गया होगा अगले वीडियो में फिर बिलते हैं तब तक के लिए धन्यवाद